है आपको नज़र। नज़र एक और स्पेस पर है बाजार में, नई आईपीओज आपके लिए आ रही हैं। आज भी एक खुली है जिस पर अनिल जी ने आपको ऑलरेडी राय राय दे दी है स्टैनली लाइफस्टाइल पर भी। बट जो रिसेंट आईपीओज आई हैं उनके लॉक इन खत्म होने का भी वक्त आ रहा है, यानी कि आने वाले महीनों में आप देखेंगे कई सारे आईपीओज का जो लॉक्ड सप्लाई होता है, एंकर बुक होती है, बड़े इन्वेस्टर्स का होता है, वो लॉक इन खत्म होगा तो ये सप्लाई शायद बाजार में आ सकता है। कौन सी है ये स्टॉक्स और कितना सप्लाई आ सकता है बाजार में, एक बार जरा समझते हैं आशीष के साथ। आशीष बताइए क्या कुछ होने वाला है?
अंशु, बड़ी मात्रा में अगर आप देखें तो लॉक इन खत्म होने वाले हैं और ज़रूरी नहीं है कि लॉक इन खत्म हो तो मार्केट में सप्लाई है, लेकिन बताना काम है हमारा। क्यूआईपी में जैसे मिसाल के तौर पर अगर आप देखें या फिर अगर प्री आईपीओ अलॉटमेंट होता है तो ऐसे में छः महीने का लॉक इन होता है। जो एंकर निवेशक होते हैं, आईपीओ से एक दिन पहले एंकर निवेशकों का नाम आता है जो जनरल पब्लिक के लिए खुलता है, इससे एक दिन पहले लिस्ट आती है, तो इसका लॉक इन होता है पूरे तीस दिन का। ऐसे ही अगर आप देखें तो काफ़ी सारी कैटेगरीज में अलग अलग लॉक इन पीरियड है, लेकिन इन सभी कैटेगरीज को अगर आप कंबाइन करके देखें तो अगले तीन महीने में एक लाख करोड़ रुपए के जो शेयर है इनके लॉक इन यहाँ पर खत्म होते नजर आ रहे हैं। यानी 24 जून से लेकर 30 सितंबर के बीच में छियालीस ऐसी कंपनीज हैं जहां पर काफ़ी अलग अलग कैटेगरीज में जो इन्वेस्टर्स के लॉक इन है वो हटेंगे। मिसाल के तौर पर अगर आप देखें तो हाल ही की लिस्टेड कंपनीज है, इंडीजीन है, ऑफिस, गोपाल स्नैक्स, लैंडमार्क कार्स, ऐसी कंपनीज के अलग अलग टेन्योर के अलग अलग कैटेगरीज में लॉक इन खत्म हो रहे हैं। डेढ़ साल के जो लॉक इन खत्म हो रहे हैं वो अगर आप देखें तो लैंडमार्क कार्स है जहां पर 21 परसेंट शेयर के लॉक इन है, केफिन टेक है, रेडियंट कैश मैनेजमेंट है जिसका लॉक इन सेकेंड जुलाई को यहाँ पर खत्म होगा। इसके अलावा अगर आप देखें तो एक साल के जो लॉक इन है इसमें नाम है Jupiter life hospital, GSW infra. पाँच से छः महीने के जो लॉक इन होते हैं इसमें आप देखिए Suraj estates, Medi assist, BLS E services, Muthoot micro finance और ई पैक ड्यूरेबल्स। इसके अलावा भी अगर आप देखें तो हाल ही में जो जितनी लिस्टेड कंपनीज है, मिसाल के तौर पर Aadhaar housing finance, ixigo, office, यहाँ पर जो एंकर निवेशक है जो मैं आपको बता रहा था कि 30 दिन का इनका लॉक इन पीरियड होता है तो यहाँ पर भी खत्म होगा। तो बड़ी बात यह है कि अगले तीन महीने में छियालीस कंपनियों में एक लाख करोड़ रुपए के जो शेयर है इनके लॉक इन खत्म होंगे।
एक लाख करोड़ के शेयर्स, तो बड़ा सप्लाई आएगा
बड़ी बड़ी
डेढ़ महीने में। हम्म लेकिन जो लोग बेचेंगे वो भी तो बेच के कुछ और तो खरीदेंगे,
बिल्कुल।
क्या?
है कि नहीं?
हम्म
वो तो है ही है, चलो ठीक है। और कौन सा सारा का सारा बिक जाने वाला है?
हम्म।
जरूरी नहीं कि आए, बट इतना लॉक इन खत्म हो जाएगा।
और कौन सा मुझे बताओ, छः महीने में, अभी छः महीने भी नहीं हुए, पिछले साल में जितना बेचा था उससे ज़्यादा बेच चुके हैं, फिर भी मार्केट ऊपर लाइफ हाई पर।
फिर भी मार्केट ऊपर है और भाव भी ऊपर है।
Ashish will manage Ashish, don't worry, will manage, हो जाएगा।
सर बाईस हजार करोड़ की डील एक दिन में संभाली तो फिर ये क्या है, ये तो एक डेढ़ महीने में आएगा।
सोचो सोचो क्या बड़ी बात। सत्रह हज़ार करोड़ की उस समय आईटीसी हुआ था तो ऐसा लगा ओ हो सत्रह हज़ार करोड़, दस हज़ार करोड़ का टीसीएस, वो टाटा बेच रहा है, अब क्या होगा?
करेक्ट, सब पचा लिया।
देख लो सब आपके सामने, सब आपके सामने। आइए बिल्कुल सेठी साहब के लिए सदाबहार सेठी साहब की शॉर्ट टर्म पिक्स।
सेठी साहब फरमाए सर, आपकी तरफ से कौन सी है पिक?
अनिल जी, अभी एक एफ एंड ओ का स्टॉक है जिसमें खरीदारी करनी है। स्टॉक का नाम है एनटीपीसी, जो अभी 360 के लेवल्स पे है। पहले इसके शॉर्ट टर्म टारगेट है 370 के, स्टॉप लॉस रखना तीन सौ पचपन रुपए का। एक लीडिंग पावर प्रोड्यूसर है, पीएसयू स्टॉक है और रिन्यूएबल पावर पे भी अच्छा खासा फोकस है। फंडामेंटल्स बहुत ही मजबूत है। अभी मार्च तिमाही के नतीजे आए, बहुत ही दमदार।